नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज वर्ल्ड इंडिया में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम GoodMorningIndia. केंद्र की नरेंद्र Modi सरकार ने अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान से आए गैर मुस्लिम शरणार्थियों से भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन मंगाए हैं। साथ ही गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हरियाणा और पंजाब के तेरह जिलों में रह रहे हिंदू, सिख, जैन और बौद्धों जैसे गैर मुस्लिमों से भी नागरिकता के लिए आवेदन मंगाए गए हैं। केंद्रीय गृह मंत्रालय ने नागरिकता कानून उन्नीस सौ पचपन और दो हज़ार नौ में कानून के अंतर्गत बनाए गए नियमों के तहत आदेश के तत्काल कार्यान्वयन के लिए इस आवश्यक की एक अधिसूचना जारी की है। हालांकि सरकार ने दो हज़ार उन्नीस में लागू संशोधित नागरिकता कानून के तहत नियमों को अभी तक तैयार नहीं किया है। गृह मंत्रालय की अधिसूचना में कहा गया है कि नागरिकता कानून उन्नीस सौ पचपन की धारा सोलह के तहत मिली शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए केंद्र सरकार ने कानून की धारा पाँच के तहत ये कदम उठाया है। इसके अंतर्गत उपरोक्त राज्यों और जिलों में रह रहे अफगानिस्तान, बांग्लादेश और पाकिस्तान के हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, पारसी और ईसाई अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों को भारतीय नागरिकता के लिए तौर पर पंजीकृत करने के लिए निर्देश दिया गया है। कैरेबियाई देश डोमिनिका में पकड़े गए आर्थिक अपराध के भगोड़े mehul choksi को हासिल करने की भारत की आस अब धुंधली होने लगी है। डोमिनिका की अदालत ने चौकसी की याचिका का स्वीकार करते हुए सुनवाई पूरे होने तक उसे देश में ही रहने का आदेश दिया है। साथ ही उसे अपने वकीलों से मिलने की इजाजत देते हुए कोविड टेस्ट कराकर क्वारंटीन में रखे जाने के लिए कहा है। इस मामले पर अगली सुनवाई के लिए अदालत ने दो जून दो हज़ार इक्कीस की तारीख तय की है। वहीं अट्ठाईस मई की सुबह बंद चैम्बर में हुई सुनवाई में डोमिनिका स्थित कैरेबियाई हाईकोर्ट ने mehul choksi को कोविड टेस्ट और उपचार के लिए डोमिनिका चाइना अस्पताल ले जाने की मंजूरी दी है। साथ ही कोविड टेस्ट का नतीजा आने तक मेहुल को सरकार और बचाव पक्ष की आपसी सहमति के सुरक्षित स्थान पर रखा जाएगा। चौकसी को पुलिस सेल से बाहर आने की राहत मिल गई है, लेकिन उसकी पुलिस कस्टडी बरकरार है। इस बीच चौकसी को अपने वकीलों से मिलने की इजाजत दे दी गई है। डोमिनिका में चौकसी के लिए अदालत का दरवाजा खटखटाने पहुंचे वकील वैन नॉडी, वैन मार्च आदि ने आरोप लगाया था कि डोमिनिका पुलिस ने मिलने की इजाजत नहीं दी थी। सोशल मीडिया के लिए केंद्र सरकार की नई गाइडलाइंस को लेकर सरकार और Twitter के बीच तनातनी और बढ़ती जा रही है। सूत्रों के मुताबिक अब तक सभी प्रमुख सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की तरह तरफ से नियमों के मुताबिक अधिकारियों की नियुक्ति की गई है, लेकिन Twitter ने अभी तक नियमों के मुताबिक कार्रवाई नहीं की। सूत्रों के मुताबिक अधिकांश प्रमुख सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ने सूचना प्रौद्योगिकी के मध्यमवर्ती दिशा निर्देश और डिजिटल मीडिया आचार संहिता के नियम दो हज़ार इक्कीस के अनुसार अपने मुख्य अनुपालन अधिकारी, नोडल संपर्क व्यक्ति और शिकायत अधिकारी का विवरण इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय के साथ साझा किया है। सूत्रों के मुताबिक प्रमुख सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे क्रू, ShareChat, Telegram, LinkedIn, Google, Facebook, WhatsApp आदि ने नए नियमों की आवश्यकता के अनुसार मंत्रालय के साथ विवरण साझा किए हैं। सरकार के सूत्रों के मुताबिक Twitter अभी भी नियमों का पालन नहीं कर रहा है। कल सरकार की ओर से कड़ी प्रतिक्रिया के बाद Twitter ने कल देर रात तक एक संदेश भेजा, जिसमें भारत में कानूनी फर्म में काम कर रहे एक वकील का नोडल संपर्क व्यक्ति और शिकायत अधिकारी के रूप में विवरण साझा किया गया था, जबकि नियमों के अनुसार महत्वपूर्ण सोशल मीडिया कंपनियों को के ये नियमित अधिकारी कंपनी के कर्मचारी होने चाहिए और भारत में निवासी होने चाहिए। कोरोना वायरस महामारी के इलाज में इस्तेमाल होने वाले सामानों, दवाइयों और vaccine पर फिलहाल जीएसटी लगती रहेगी। इस मुद्दे पर कल हुई जीएसटी काउंसिल की बैठक बेनतीजा रही। इस मसले पर चर्चा के लिए एक मंत्री समूह यानी जीओएम का गठन किया गया है, जिसे 8 जून तक अपनी रिपोर्ट सौंपने को कहा है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन की अध्यक्षता में हुई काउंसिल की बैठक में कोरोना के इलाज से जुड़े सामानों और vaccine पर जीएसटी दरें कम करने को लेकर विस्तृत चर्चा हुई। कई राज्यों ने इसमें कमी किए जाने को लेकर इसे जीएसटी मुक्त किए जाने तक की मांग की। इनमें ज्यादातर गैर बीजेपी शासित राज्यों के वित्त मंत्री थे। हालांकि बैठक में ये मामला उठा कि जीएसटी दरें कम करने या बिल्कुल खत्म करने के फैसले से आम लोगों को फायदा होगा या इस छूट का फायदा केवल अस्पतालों को ही मिलेगा। ऐसे में किसी सहमति पर पहुंचने के लिए एक मंत्री समूह बनाया गया है जो 8 जून तक अपनी रिपोर्ट देगा, जिसके बाद काउंसिल की कोई अंतिम फैसला लेगा। सरकारी तेल कंपनियों ने आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी रखे हैं। घरेलू बाजार में तेल की कीमतों में फिर उछाल आया है। पेट्रोल के दाम 26 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी हुई है, जबकि डीजल की कीमत में 28 पैसे प्रति लीटर का इजाफा हुआ है। दिल्ली के बाजार में पेट्रोल तिरानवे दशमलव नौ चार रुपये जबकि डीजल चौरासी दशमलव आठ नौ रुपये प्रति लीटर पहुंच गया है। वहीं मुंबई में पेट्रोल की कीमत सौ दशमलव एक नौ रुपये और डीजल की कीमत बयानवे दशमलव एक सात रुपये प्रति लीटर हो गई है। बता दें कि शुक्रवार को तेल के रेट स्थिर रहे, जबकि इससे एक दिन पहले सरकारी तेल कंपनियों ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बदलाव किया था। GoodMorningIndia में आज के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए NEWZ WORLD INDIA।